हलो दोस्तों क्या हाल चाल यह पीछे मसीन खड़ी है गैरेज में और मैं जिस चीज पर बैठा हूँ यह हर नहीं है यह पीछे हर लग रहा ना यह देखो अब इसको देखाता हूँ यह क्या चीज है बहुत काम की चीज है हर किसान के लिए यह जो मैं बनाया हूँ बहुत कि यह हर देख के आप लोग पैचान के होंगे ट्रेक्टर कौन सा है यह अपना आइसर वाला ट्रेक्टर है जिस पर यह नीचे जो है लेबलर का काम करता है बैक लेबलर का आगे का यह और यह नई चीज बनी है उपर में मकसद इसी कताब नीचे वाला तो देखे होंगे आप लोग यह उपर वाला बना है यह फिक्स नहीं है यह एक श्ट्राली का काम करता है जिसे की बजार से कोई समान लेाना खाद और बाग से पत्ती ले आना बजड़ा ले आना यह सब कितान की जरूरत होती है अब इसको निकालने फिक्स नहीं है इसको निकालने के लिए सबसे पहले लाम उठायंग उपर थोड़ा आगे ठागे लेंगे आब यह आगे से उठेगा अब इसको फिट करने के लिए सबसे पहले ये नीचे वाला हिस्ता अंदर डालेंगे अब आगे इसे पकड़ लिया फिर पीशे खेच लेंगे अब फज गया ना यह बना कैसे है यह चार फिट लंबा है और अधाय फिट यह है और देड़ फिट की करीब हार है और यह सिप पाइप का बना है यह मसीन के लिए लिए पाइप निकलता है उसका बना है एक नीचे पाइप भी सपोर्ट लगा इसलिए कि पाइप बेंड ना हूँ और जिसका पूरा सपोर्ट ही इसका लोड जो है जब यह लोड होगा तो पूरा सपोर्ट यहां पे आएगा यह यहां से कोई वजनी चीज़ दी या दी यहां से मूड़ जाता पाई और जिसके वज़ा से एक सपोर्ट यहां से लगा है कि यह पाई पर कितना लोड दिया जाए इस पर कम से कंद तीन कुंटल के लोड दे चुके हैं मजबूतिक टेस्टिंग जब मैं कुछ बनाता हूं तो टेस्टिंग करता हैं शीपहले कितना भजन ले सकती है तो गारी आगए से उड़ जाएगी इतना भजन यह ले सकता है बहुत काम की चीज़ है एक ही ट्रेस्टर कर से बढ़ ट्रहकों खोलने की जंजघ जो भी काम समय में जोटाई का लेबिलिंग का ट्राई गाशन तीनों काम एक सार ट्रैक्टर करता है हूआ और अपने हा स्थ की अपनी पास है बड़ी बड़ी है जो उतना काम कर नहीं है आपने है पर भाले कुछ चलता हरता नहीं है यदन यह बूसें मसीन तो million चलती है और जब एक कटाई मसीन चलती है दो परहीं चलती हिसके बास चोड़ा-चोड़ा काम होता रहता है कि कभी मचली के लिए दाना ले आएंट कभी हतो कभी व는지 बजड़ा मेंसिंटी कामें होता रहता है तो ट्यॉम्रूर से आता रहता है अब यहां से पारा मौत देखो और सब मतीन का उधर बना है बाग के पीछे पारी, बना हम से यवादा है